Wellness का क्या अर्थ होता है ये आज की इस वीडियो में सीख लेते हैं। Wellness का अर्थ होता है तंदुरुस्ती। तंदुरुस्ती का मतलब होता है तन का दुरुस्त होना, यानी कि शरीर जो है हमारा ठीक ठाक हो तो उसको हम तंदुरुस्ती कहते हैं, यानी कि कोई बीमारी ना हो। स्वास्थ्य, स्वस्थ होना या कल्याण, यानी कि स्वस्थ होना यानी कि किसी बीमारी से का, यानी कि कोई बीमारी न होना या बीमार नहीं होना को तंदुरुस्त या स्वस्थ होना कहते हैं। इंग्लिश में Wellness उसको कहा जाता है। जैसे कि अगर आप ये कहना चाहें कि हमारे पास दवा अधिक है लेकिन स्वास्थ्य कम है, यानी कहने का मतलब है कि आजकल दवाइयाँ तो बहुत है लेकिन फिर भी स्वस्थ आदमी बहुत कम है, तो आप कहेंगे we have more medicine but less wellness. We have more medicine but less wellness. या अगर आप ये कहना चाहें कि कभी-कभी पुरुषों का स्वास्थ्य महिलाओं के स्वास्थ्य से अलग हो सकता है, तो आप कहेंगे wellness for men sometimes may be different than wellness for women. Wellness for men sometimes may be different than wellness for women.
अब आप ऐसे ही किसी भी वर्ड का मतलब हिंदी और इंग्लिश में यूट्यूब पर सर्च कर सकते हैं, आपको मेरी वीडियो मिल जाएगी जिसमें आप बिना किसी फालतू बकवास के सीधा उस वर्ड का मतलब समझ पाएंगे। तो ऐसी ही वीडियोस को देखते रहने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस करें।